वीडियो शुरू करने से पहले चोटा सा रिक्वेस्ट है गाईज अगर मेरे चैनल को आपने सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब कीजिएगा यह जो ट्राइज ड्रिस सब्द लिके हुएं सस्क्राइब इसको प्रेस कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जर और यहां पारलर में जो बेक्वावस्ट होती है गाईज वो नीचे तक लेते हैं पीट पे मैं यहाँ गर्दन की जो है काला-काला जो हो जाता है ना गर्दन उसको साफ करुआ रही हुगा तो यहां क्लीजिंग और स्क्रब पहले मैं ने क्लीजिंग करवा ली है और फिर थोड़ा सा उसी में स्क्रब ले लिया है, तो स्क्रब से क्या होता है, गर्दन पे जो काला काला होता है वो साफ हो जाता है, तो यहां मसाज देते हुए पूरे कंदे को करते हैं, तो यही जो जब हैर वाश करते हैं, हैर इस्पा करते हैं, तब उसमें भी यही होता है, और फ प्रेशर पॉइंट दबाने हैं और कंदे का दबाना है क्योंकि मेरे बैक में प्रॉब्लम है कंदे में तो कंदे भी दबाये जाते हैं और जब हैड मसाज की जाती है जब सिर में तेल लगाया जाता है तब भी ये कंदे दबाये जाते हैं और हैर इसपा किया जाता है तब भ और आपके पास क्लीजिंग नहीं हो तो आप दूद में कच्छे दूद में हल्दी डालके और उससे भी आप जो है हाथ से या रूई से कॉटन से लेके आप साफ कर सकते हो और यह पीछे देखे यह कंदा मेरा बहुत दर्द करता है तो यह इसी पर प्रैशर दे रही है उसका गरला बड़ा जो पैंती है ना लेडिस उनको वो जो है साफ रखना ही पड़ता है काला काला हो जाता है गया इस पीछे जहां अपनी जो तोचा कपड़े के संपर्क में नहीं आती खुली रहती है वहां से वो काला पन हो जाता है इस वज़े से और बस यह लड़किय नहीं बना और मेरी मैड ने भी छुट्टी कर ली थी गाइस मैड बार बार चुट्टी कर लेती है यह उल्टी क्लिप लेली लड़कियों ने I really very sorry इसके लिए मैंने नहीं काटा इसको अच्छी लग दी थी तो मैंने नहीं काटा उल्टी है थोड़ी सी तो बस वही और जो चलिए तो अब आज जो है डेली रूटिन मैंने खाना बनाया है देखिएगा आप मेरे कौन गैस्ट आये हैं तो बस वही मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तो मुझे एडिटिंग अभी इतना नहीं आता है तो क्लिप भी उल्टी होगी तो वो भी मुझे सीधा करना नहीं आया गैस तो चलिए आये रियली वेरी सोरी लड़के के रहे हैं मैं इस तरीके से हसिए हाथ को ऐसे करिए ऐसे करिए और मुझे इतना आता ही नहीं है और मैं जो है फ्रेंट में भी इतना नहीं आती हूँ और फ्रेंट में आती हूँ तो गैस मैं बाते चादा कर ले तो इस वज़े से और दो-तिन जित दिनों से जो है आपको खुद को पताए कि मेरी तबेत खराब है और क्या किया जाए और बस पापाजी भी जो है भेराना धाम से आ गए हैं तो अब मुझे खाना वाना जो है बनाना है और किकीनी तो नहीं बनाऊंगी वले चाहे तबेत ख मैंने जोड़ दी है और आपकी रिक्वेस्ट के अनुसा नहीं तो मैं जो है नहीं जोडने वाले थी इन सब को तो और आपके पास स्क्रब ना हो ना तो आप सूजी या मक्की का दलिया वो आप दही में या जो है कच्छे दूद में भी मिला कर और स्क्रब बना सकते हो नास्ते की तयारी कर रही हूं मैं सुबह सुबह मैं बता दूँ गाइस मेरे आए हैं मोसा जी जो लखनों में रहते हैं वो मोसा जी आए हैं तो बस यहां मेरी तबेत तो खराब थी सुबह ही में नहा ली थी जल्दी और तीन चार दिन से मैं सुबह ही जल्दी नहा रही लड़ो रख दिये, बिस्किट नमकिन ले लिए मैंने फ्रूट वगरा रखे थे केले और एपल और जो है समोसा कचोरी और ये सब मंगवाएं तो बस यही मैं यहाँ पर थेली रखी हुई है तो ये खाली करूँगी अभी और फिर जो है निकाल के रख दूँगी, यहाँ स्वामी जी कुछ निकाल रहे है, शायद हाँ आए देखिए ये स्वामी जी निकाल रहे है कुछ और चलिए और अब जो है गुलाब जामन मंगवाएं मैंने, तो वो भी जो है, मैं कर दूँगी सारी सर्व कर दूँगी ताकि जो है, मुनास्ता कर लेंगे वो फ्रेश हो गए है और चायवाई बनाऊंगी, तो चटनिया निकाल दिये, मीठी और धनिये की आती है, दही फ्रीज में रखा हुआ था, ठंडा तो ठंडा तुम्हें कैसे देती, तो मैंने फिर ताजा जो है, दही बजार से ही मंगवाया था और जलेबी निकाल दी, जलेबी में मंगवायी थी, गुलाब जामुन निकाल दिये, और स्वामी जी ने भगवान जी के भोग लगा दिये, जलेबी और गुलाब जामुन का पहले ही तो मिर्ची बड़ा मंगवाया था मैंने और कचोरी प्याज की और जो है समोसा नहीं मिला था और दाल की कचोरी और पोए थे और अमरूद और एपल और केले और यहां यह लोग नास्ता कर रहे हैं और चोटी सी मैंने क्लिप बता दी वो दे और फिर वो स्वामी जी के साथ जाएंगे शोप पर उसके बाद मैं जो है फिर मैं खाने की तैयारी करूंगी स्वामी जी इदर देख रहे हैं कि वीडियो शूट कर रही है एक तरव नजर इदर गुमा के और फिर वापस से उन्होंने उदर कर ली बस जो है इदर मैंने च चाई चड़ा दी और गरम पानी फिर से कर रही हूं गरम पानी दे देती हूं ठंड है अभी गाइस और मैं भी जो है थाइरड की गूली मैंने ले ली थी और जूस भी ले लिया था गरम पानी से और यहां पर गरम पानी स्वामी जी के और जून के दे दिया है मैंने और य प्रण्ट के दिनों में चाय का मज़ा बहुत मज़ा आता है गाइस चाय पीने का और रेड कलर की मैंने गाउन पैनली मैंने और मांग भर ली थी बिंदी लगा ली थी मैंक तो में इतना कुछ खास करती नहीं हो तो देखिए मैंने फ्रंट वाला केमरा कर लिया है और बस मैं मेरे मोसा जी लगते हैं मैंने फर फिर भी चुन्नी ढक रखी आदत जो पड़ी हुई है सिर पे चुन्नी डाल ली और कोई ना अच्छा लगता है चुन्नी डालना सम्मान देना होता है बड़ो को चलिए एक छोटा सा व्यू लेरियो में फोकस नहीं हो रहा है मोबाइल से वही सोच रही हूँ क्योंकि मुझे अभी वीडियो बनाना इतना आता ही नहीं है कुछ भी नहीं आता अभी गैस इधर मैं पलंग पे बैड़ गई हूँ मेरी चाय लेके और चोटा सा व्यू लिया है एक पास में आके और ये मोसा जी है और ये यहाँ से स्वामी जी खाली करते जारे हैं सामान टेविल पर मानी रहा है इसलिए और चलिए मैं भी अब मिर्ची बड़ा खाऊंगी चाय प्योंगी और ये यहाँ पर चलिए गाइस देखते हूं सोचूंगी सबजी क्या बनानी है सबजियां तो इतनी जादा मेरे पास नहीं है और देखिए मैंने मे मोसा जी के लिए एपल काट रहे हैं तो बस स्वामे जी भी खा लेंगे एक दो पीस और मोसा जी को भी देदेंगे एपल के और बच्चे मेरे जो है पढ़ाई कर रहे हैं दोनों बच्चे बच्चों को भी मैं आवाज लगा रही हूं आ जाओ आ जाओ नास्त कर लो कुछ ौपर बच्चे आनी रहे हैं और वो के रहे हैं ममी पहले पापा को मोसा जी को करने दो उनके बाद हम खा लेगे और वैसे भी जो है बच्चे छोटा वाला बेटा खाता है पियाज की खोरी बाकी बड़ा वाला ने खाता बड़ा व пользов पहे खाएगा शाय यह जले भी खा सक और मेड बिनने भी ऐसे टाइम पर छुट्टी करी जब मेरी तवेद खराब थी तो चलिए कोई बात नी उसकी भी तवेद खराब थी वो बता रही थी और यहाँ पर मैं अब जो है मिर्ची बड़ा उस टाए मैं बोल रही थी मिर्ची बड़ा कचोरी के साथ चाए अच्छी लगती है एक चमच पोई की खाऊंगी और एक घुट चाए का पिऊंगी सर्दी में चाए अद्रक और इलाइची वाली चाए दोनों ही मिक्स करके डालती हूं मैं अद्रक भी इलाइची भी बहुत टेस्टी और यम्मी लगती अद्रक इलाइची की चाए और बस यहाँ पर मोसा जी चाए पी रहे हैं स्वामी जी चाए पीते ही नहीं जैसा कि आप सबको पता है स्वामी जी जो है चाए वगेरा कुछ भी नहीं पीते हैं गाइस दूद लेते हैं बस और बोलते हैं न सादा जीवन उच्छ विचार इ अगर मिर्ची और तेल मिर्च से जादा डल जाता है ना गैस तो स्वामी जी लड़ते भी हैं मुझे और बोलते जहर बनाया है आज तो मिर्ची तुने जहर ही कर दी सबजी को जहर बोलते हैं मिर्ची को बस यहां चाई पीती जारी हूँ मैं और रैडी कलर की चुन्नी डाल यह मिर्ची बड़ा खारी हूं तो वास में भी आनंद लेती हूं क्योंकि मेरी तब ठीक नहीं है तो मैं बैठ गई एक जगे कितीक देर खड़ी रहती पेरों में दवर दो रहा था बहुत जादा और बस इधर बच्चे कुछ बोल रहे हैं शायद और फिर वो दोनों चले ग भयोंगी तो लाल मिर्ची की चटनी तो होई जाएगी और हरे धन्या की चटनी भी बनालुंगी टामाटर लेहसून और नमक सौंफ गिरह आसाउंप कैसारी सौंफ डालते हैं वैसे कई जनए मैं तो जीरा डालती हूं तो वो ऩाल तो चलिए चटनी तो पीस लेते हैं पूरी और उसके बाद में हरे दनी की चटनी बनाऊंगे सब्जी का सोचूंगे क्या बनाना है और सब्जी मेरे पास गोवी रखीए हो सकता है गो भी बना लू, मैं हो सकता है दल चावल भी बना लू जो भी अर इधर धन्या साफ कर रही हूँ मैं बहुत फास्ट क्लिब को करदा LIQ यहाँ धन्या साफ करके दोखे डाल दिया धूर जीरण डाला है ज्यादा कुछ नी डाला मैंने तो यह थोड़ी रेरेड हुई है क्योंकि जो मिकसर का जार चटनी का था ना उसे में मैंने हरा धनिया डाल दिया था और इधर छोंका भी लगा दिया सरसो के तेल में राइस जिरा डाल के और छोंक लगा दिया और बस आटा भी लगा लिया और मैं जो बना रही हूं उसका भी मैंने चड़ा दिया पैन और यहां पर राइस गला रही हूं फोर्ट्टिन के राइस और अब मैं बना रही हूं यहां पर जो है तो चलिए गाइस मिलेंगे अगले व्लॉक में तब तक के लिए बाइ बाइ लाइक सस्क्राइब शेयर सपोर्ट कीजिएगा थैंक यू फोर वाचिंग अगला वला व्लॉक जरूर देखिएगा उसमें भी जो है पार्लर से रिलेटेड व्लॉक शेयर करूंगी मैं वीडियो सोरी और दूसरे चैनल को भी सस्क्राइब